जय हिंद दोस्तों, आपका अपना चैनल free knowledge 1998 में स्वागत है। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। दोस्तों, मैं आज आपके लिए एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हो सकते हैं और ये क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम में देखने को मिल सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब मैं अपने क्वेश्चन की ओर ले चलता हूँ। चलिए दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं। ये रहा पहला क्वेश्चन, बेकिंग सोडा किसका सामान्य नाम है? पहले नंबर ऑप्शन पर है सोडियम क्लोराइड, दूसरे पर है सोडियम बाइकार्बोनेट, तीसरे पर है सोडियम कार्बोनेट, चौथे पर है सोडियम हाइड्रोक्साइड। इसका उत्तर है दोस्तों सोडियम बाइकार्बोनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? पहला अरस्तु ने, दूसरा पुरकिंजे ने, तीसरा है लेमार्क एवं ट्रेविनेरस ने, चौथा है वॉन मॉल ने। इसका उत्तर है दोस्तों लेमार्क एवं ट्रेविनेरस। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? इसका उत्तर है दोस्तों ऑटो हॉर्न ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? पहला है 1955 में, दूसरा 1855 में, तीसरा 1930 में, चौथा है उन्नीस सौ बावन में। तो दोस्तों इसका आंसर है उन्नीस सौ बावन, प्रथम हाइड्रोजन बम उन्नीस सौ बावन में बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, होम्योपैथी चिकित्सा के जनक कौन थे? पहले नंबर पे हैनीमैन, दूसरे नंबर पे जोसेफ लिस्टर, तीसरे नंबर पे जेम्स हैरिसन, चौथे नंबर जॉन सॉल्क। तो दोस्तों इसका उत्तर है हैनीमैन। होमो होम्योपैथी चिकित्सा के जनक दोस्तों हैनीमैन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी में हवा का बुलबुला किस तरह कार्य करता है? नंबर पहले पे है उत्तल दर्पण, दूसरा पर है अवतल दर्पण, तीसरे पर है उत्तल लेंस, चौथे पर है अवतल लेंस। इसका उत्तर है दोस्तों अवतल लेंस। पानी में हवा का बुलबुला अवतल लेंस की तरह कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सूक्ष्म सेल में किस तरह की ऊर्जा निहित होती है? पहले नंबर पे है यांत्रिक ऊर्जा, दूसरे नंबर पे विद्युत ऊर्जा, तीसरे नंबर पे रासायनिक ऊर्जा, चौथे नंबर पे ताप ऊर्जा। इसका आंसर होगा दोस्तों रासायनिक ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कीटाणु सिद्धांत किसने दिया था? पहले नंबर पे ट्रेजर ने, दूसरा वैक्सी वैक्समैन ने, तीसरा लुई पास्चर ने, चौथा रॉबर्ट हुक ने।
तो दोस्तों इसका आंसर होगा लुई पाश्चर ने। तो दोस्तों कीटाणु सिद्धांत लुई पाश्चर ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? पहले नंबर पे विटामिन ए, दूसरा विटामिन बी, तीसरा विटामिन सी और चौथे नंबर पे विटामिन डी। तो इसका आंसर होगा दोस्तों विटामिन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विदेशी भूमि से छोड़ा गया भारत का पहला वैज्ञानिक उपग्रह है। पहला इनसेट टू ए, दूसरा अप्सरा, तीसरा रोहिणी, चौथा आर्यभट्ट। इसका उत्तर है दोस्तों आर्यभट्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे भारी धातु है। ऑप्शन है दोस्तों नंबर पहला एल्युमिनियम, दूसरा तांबा, तीसरा चांदी, चौथा यूरेनियम। इसका उत्तर है दोस्तों यूरेनियम। सबसे भारी धातु यूरेनियम है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पोटेशियम का संकेत है। ऑप्शन है नंबर पी, दूसरा पी ए, तीसरा के, चौथा एफ। तो दोस्तों इसका उत्तर है के, पोटेशियम को के से दर्शाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत रक्त का जीवन काल होता है। ऑप्शन है नंबर पहला एक से दो दिन, दूसरा एक से तीन दिन, तीसरा एक से पाँच दिन, चौथा एक से चार दिन। इसका उत्तर है दोस्तों एक से चार दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की बहन या जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है? ऑप्शन है नंबर पहला शुक्र को, दूसरा शनि को, तीसरा बुध को, चौथा बृहस्पति को।
दोस्तों इसका उत्तर है शुक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुदैर्ध्य तरंग उत्पन्न हो सकती है।
इसका उत्तर है दोस्तों सभी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूनतम संभवतः ताप है। नंबर पहला माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, दूसरा जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, तीसरा माइनस तीन सौ डिग्री सेंटीग्रेड, चौथा एक डिग्री सेंटीग्रेड। इसका उत्तर है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस माध्यम में अनुप्रस्थ तरंग उत्पन्न नहीं हो सकती? पहला पानी, दूसरा लोहा, तीसरा हवा, चौथा पारा। उत्तर है हवा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किसी गैस में उत्पन्न ध्वनि तरंगें सदैव होती है। ऑप्शन है नंबर पहला अनुदैर्ध्य, दूसरा अनुप्रस्थ, तीसरा अप्रगामी, चौथा विद्युत चुम्बकीय।
इसका उत्तर है दोस्तों अनुदैर्ध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा। ऑप्शन है दोस्तों आयतन, भार, द्रव्यमान और घनत्व।
दोस्तों इसका आंसर है घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, टाइपराइटर के आविष्कारक है। पहले नंबर पे सॉकली, दूसरा पास्कल, तीसरा वाटरमैन, तीसरा सोल्स। उत्तर है दोस्तों सॉल्स। टाइपराइटर का आविष्कारक दोस्तों सॉल्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कोबाल्ट सिक्सटीन उत्सर्जित करता है। ऑप्शन है अल्फा किरण, गामा किरण, बीटा किरण और एक्स किरण। इसका उत्तर है दोस्तों गामा किरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेंचुरी मीटर से ज्ञात करते हैं। ऑप्शन है जल का पृष्ठ तनाव, जल का आयतन, जल का घनत्व, जल के प्रवाह की दर। इसका उत्तर है दोस्तों जल के प्रवाह की दर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल होता है। ऑप्शन है अट्ठाईस घंटे, चौबीस घंटे, बारह घंटे, छः घंटे। इसका उत्तर है दोस्तों चौबीस घंटे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वैज्ञानिक आर्किमिडीज संबंधित है। ऑप्शन है ब्रिटेन से, जर्मनी से, ग्रीस से, फ्रांस से। उत्तर है दोस्तों जर्मनी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ताप पर ध्वनि का वेग 332 मीटर प्रति सेकंड होता है? ऑप्शन है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड, दस डिग्री सेंटीग्रेड और सौ डिग्री सेंटीग्रेड। उत्तर है दोस्तों zero degree centigrade. Next question है दोस्तों, रेयान रेशे तैयार किए जाते हैं। ऑप्शन है सेल्यूलोज से, बेकेलाइट से, यूरिया से, फॉर्मेल्डिहाइड से। उत्तर है सेल्यूलोज से। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रियॉन का रासायनिक नाम है। ऑप्शन है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ट्राइक्लोरोमीथेन, क्रोलर और डीडीटी। उत्तर है दोस्तों इसका क्लोरोफ्लोरोकार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दवा बनाने में काम आता है। ऑप्शन है बेंजोइक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, पिक्रिक अम्ल, अम्लराज। इसका आंसर है दोस्तों बेंजोइक अम्ल। दवा बनाने में बेंजोइक अम्ल काम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पेट्रोल में विषैला मिश्रित पदार्थ है। तो ऑप्शन है ब्यूटेन, टेट्रा एथिलेट, नाइट्रोलविन, डीडीटी। उत्तर है दोस्तों टेट्रा एथिलेट। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो। दोस्तों ये क्वेश्चन आपके लिए कंपटीशन एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इन्हें याद कर लें। दोस्तों मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा जो कि आपके दिल्ली पुलिस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसमें मैं आपको संविधान के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आऊँगा दोस्तों आपके लिए। यदि दोस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। जय हिंद।